आज मैं कह रहा हूँ, आपके अपने लव लाइफ में किसी भी प्रकार की दिक्त हो। आज मैं कह रहा हूँ कि यदि आपके अपने प्यार में, आपके सम्मंधों में, आपके रिलेशन्स में तकलीफ हैं, तो आज के आज पांच मिट में ठीक किया जा सकता है। आपको इसके लिए कुछ बहुत सारी चीजे नहीं चाहिए इसके लिए सिर्फ और सिर्फ एक स्वी चाहिए और एक कोई भी रितुफल चाहिए रितुफल का मतलब होता है जो भी आप फल अबलेबल हो इसली आपके आसपास जो भी फूर जो भी फल आपको आसानी से अबलेबल हो उसमें स्वी इस प्रकार से लगा दें आपका चाहने वाला तरफ कर आपके तरफ भाग कर आएगा आपको जो भी सम्मंध है आपका पार्टनर आपके बगर रह नहीं पाएगा आपका पती आपकी पत्नी आपके बगर एक पल रहने के लिए भी राजी नहीं होगी वो बिवश हो जाएगा आपके चरणों में गिरने के लिए येस्वी इस फरकार से इस फल के अंदर लगा दीजिये बस इतना करने मातर से वो तड़फ उठेगा आपकी याद में आपकी अच्छाईया आपके खुश्नुमा पल आपके साथ बिताई हुई वो अच्छी चीजे उसके जहन में कौंध उठेंगी मानो बिजली की तरह वो सिर्फ और तुम्हारी यादों में बेचैन होगा आपका पाटनर सरवदा सदा के लिए हमेशा के लिए तुम्हारा हो जाएगा मैं कह रहा हूँ कि आपके सम्मंधों में एक नई कांती आ जाएगी जीवन में हर चीज की आवशक्ता है उसके साथ साथ जरुरत है आपके अपनी सहज होने की जब आप डिप्रेशन में होते हो परिसान होते हो उदास होते हो निरास होते हो हतास हो और बहुत विवल होते हो तो आप कहीं न कहीं प्यार से अच्छूते हो और प्यार से दूर हो तभी ये हालत होती है सच्चे प्यार की सबसे पहली पहजान पहचान है कि तुम बेचैन हो उटते हो उसके बिना सच्चे प्यार की सबसे बड़ी पहचान है कि तुम्हें वही ही चाहिए होता है पूरा सरवस्त से एक तरफ और वोई एक तरफ सच्चे प्यार की बड़ी भारी पहचान है कि तुम उसके लिए कुछ भी करने के लिए रेडी हो जाते हो हर हाल में तुम्हें तुम्हारा प्यार चाहिए होता है इसमें बेचैनी हतासा निरासा उदाशी इंताहा और डिप्रेशन बढ़ता है इन सब चीजों को आज समाप्त किया जाएगा आज उन सारी के सारी विवस्थाओं से साजा कर विवस्थाओं का आपका साथ संबंद बनाएंगे ताकि ये सब की सब चीजें आपकी ठीक हो दिये हुए नंबर पर ऐसा कोई बिक्टी नहों जो एक बार कॉल करके अपना रिशेशन न करा ले बहुत अले बाद सीधा उपाये को लेकर चलता हूँ आज मैं कह रहा हूँ कि सामगरी में तुमको चाहिए कोई भी रितूफल रितूफल मतलब जो भी अबलेबल्टी हो जो सीजनल फल हो सीजनल फूट्स में कोई भी ले सकते हो केला हो अब रूत हो शेभो संत्रा हो जो मिल जाए भाई जो सस्ता सुंदर टिकाओ हो वो लेके आजाओ अब क्या चाहिए एक नई निडिल स्वी चाहिए स्वी का बेसिक आकार छोटी वाली उंगली से छोटी वा कर रहा हूं बता तो मैं खुदी देता हूं गुगल कर निगली तो क्या ही कहता हूं बच्चे उना इसलिए सिखाना तो सब कुछ पड़ेगा तो मैं छोटी वाली उंगली के साइज का कम से कम निडिल होना चाहिए इस निडिल को आप कपूर जलाकर के थोड़ा सा हलका गर कर लीजेगा हाथ जल्दे नपाए बहुत ध्यान से और बस इतनी गरम हो जाए कि जब आप फूट्स के अंदर उसको चुभाएं तो क्या आवाज आनी चाहिए ठोड़ी गरम होगा तो आएगी वह वरी सुभाविक बात है उसमें कुछ मैजिक नहीं है जब आप डाल रहे होना बस एक नंबर और एक शब्क बोल देना अ कि लें पूला ला कर नीचे रघ्राना रम ला होता ना लाकर नीचे री बनाना या ल्रिम हूं फट स्वाह ऐसा बोलके श्ष्ष् अंदर जाने दिज़े स्वी को और इस फूट को सूद्सान जगे में जहां कोई न हो जहां आपकी आवाज थोड़ी गुंजे अगर तो भी अच्छा है किसी जलासाई के पास, किसी जंगल में, किसी सूद्सान जगे में अपने पार्टनर का खुब चीकर नाम ले करके फेकना जितना दूर जितनी ताकत से चीक होगे और जितनी ताकत से फेक होगे उतनी ही ताकत से खिचाओ बढ़ेगा आकर्शर बढ़ेगा, सम्मोहन बढ़ेगा विष्व में इससे बड़ा तंत्र नहीं बना विश्व में इससे बड़ा आकरशन का मंत्र नहीं बना विश्व में इससे ज़्यादा बड़ा किसी भी सूरत में कोई वशी करण नहीं बना इससे बड़ा कोई उपायास तक बना ही नहीं है करके देखो न, तुम्हारे करते ही जब बेनी फिट हो तो मानना हमारे कहावत है अंधरा आखिन द्याखे तब पती आए जब तुब देखोगे तो खुदी मानोगे जब तुम्हारे साथ परिवर्तन प्रारंब हो जाएक तुम खुदी मान जाओगे लेकिन उपाय करने के पहले तीन नियम सबसे पहले आवश्चक है जो अभी क्यभी इसी समय सुरू कर दो अगर तुम्हारा आज पहला दिन है अगर तुमने पहली बार मुझे देखा है तो आज क्या आज ये काम जरूर सुरू कर देना क्या करना है तुमको सबसे पहले हर आधे घंटे में आला राम लगा के मुबाइल में पड़ाम करके पानी पीना है पानी देवता है तो उसको पड़ाम करो फिर पीओ पहला काम दूसरा अपनी सौंदर्यता को जितना बूस्ट कर सकते हो उस पर काम करो तुम इतने सुंदर और इतने फिट बन करके रहो कि तुम्हें सोते समय भी अगर कोई फोटो खीच ले तो वो फोटोजनिक होनी चाहिए दिवाल में लगाने लाइक तीसरा काम मुश्कुराओ शुरुवात में जबर्जस्ती करो फिर अपने आप होने लग जाएगा ये तीन नियम सर्व प्रथम आवश्यक है अगर तुम मुझे देखते हो जानते हो और समस्ते हो खुश रहना मुश्कुराना ये उपाय किसी दिन किया जा सकता है कभी भी किया जा सकता है किसी भी अवस्था में किया जा सकता है किसी भी परिस्तिती में किया जा सकता है पूरी शद्धा चाहिए विश्वास चाहिए गुरु का आदेश चाहिए निरंतर चाहिए शद्धा के सार्ट करेक्शन कंप्लीट चाहिए तो मुश्कुराओ हर आधे गंद उठाकर आप देख सकते हो डेली रात्री वे सोते समय अपने आपको आशिरबात दिया करो वो भी उपाए का वीडियो आपके पास पड़ा है आप देख सकते हो अंदर जाकर के चेक कर सकते हो यह सब कुछ करो छोड़कर जा रहा हूं तुमें कल तक के लिए फिर हाजिर में उन पक डंडियों में ख्यालों में उन विचारों में जहां सिर्फ और सिर्फ प्री में ओम नमस्षिवाए अ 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